Hi guys, welcome to your own channel Lakshmi Ayurved. Lakshmi Ayurved में आप सबका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। And today's topic is Panchkalparishta. आज का जो वीडियो है मैं आपको पंचकल्पारिष्ट के बारे में सभी जानकारियाँ दूंगी। इसके क्या क्या गुण हैं, इसे आप कैसे इस्तेमाल में ला सकते हैं, कितनी मात्रा में आपको लेनी है, सारी जानकारियाँ मैं इस वीडियो में आपको दूंगी। तो आइए समय को नष्ट ना करते हुए आगे बढ़ते हैं। आज का जो वीडियो है वो है पंचकल्पारिष्ट। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि पंचकल्पारिष्ट में कंपोजिशंस क्या-क्या है, इसमें क्या-क्या चीज़ मिले हुए हैं, ये किन चीज़ों से तैयार की गई है। तो सबसे पहला जो चीज़ इसमें आयुर्वेद की जो डाली गई है वो है Drakshasava. Drakshasava जो लोग आयुर्वेद का थोड़ा सा भी ज्ञान रखते हैं उन्हें पता होगा ये हमारे शरीर के लिए बहुत उपयोगी है Drakshasava. Drakshasava जो है वो शरीर में किसी भी प्रकार की कमज़ोरी को दूर करता है। अगर कोई भी प्रकार की आपको कमज़ोरी है, वीकनेस है, तो इसके सेवन से जो है आपके शरीर की सभी प्रकार की कमज़ोरियां दूर होती है। ये वात पित्त कफ के कारण कोई भी रोग जो उत्पन्न हुआ है शरीर में वो उनको भी ये बिल्कुल ठीक करता है। और हमारे शरीर में कोई भी रोग वात पित्त या कफ के कारण ही होता है, इनकी डिसबैलेंस हो जाने के कारण ही रोग की उत्पत्ति होती है। तो कहा जाए तो ये उसे भी बैलेंस करता है, वात पित्त कफ को ये नियंत्रण में रखता है। तो इसका सेवन कोई भी कर सकते हैं, इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। और इसके बाद जो इसमें कंपोजिशन है वो है Lohasava. ये भी बहुत कॉमन सी आयुर्वेद की दुनिया में कॉमन सी नाम है Lohasava. Lohasava जो है ये जैसे कि पता चल रहा है इसके नाम से ही, ये आयरन से होने वाली, आयरन की कमी के कारण जो बीमारियां होती है, डिजीज़ होती है हमारे शरीर में, वो उनको ये ठीक करती है, रेक्टिफाई करती है, उनको ये भरती है। तो ये भी हमारे लिए बहुत उपयोगी है जो कि इसमें मिला हुआ है, इस सिरप में जिसे डाला गया है। तो ये आयरन से होने वाली बीमारियों को भी ठीक करती है। और आयरन, आजकल तो आयरन की कमी आम बात है, तो इसके सेवन से जो है आप इन बीमारियों को दूर कर सकते हैं। तीसरी जो कंपोजिशन इसमें है वो है Ashwagandharishta. Ashwagandharishta जैसा कि नाम से ही आप समझ सकते हैं, ये अश्वगंधा से बनी है। लेकिन हाँ, सिर्फ इसमें कंपोजिशन जो है वो अश्वगंधा ही नहीं है, इसमें अश्वगंधा, सफ़ेद मूसली, तेज पत्ता, इसमें कई तरह के आयुर्वेदिक चीज़ों से मिश्रित से मिला के बनाया गया है। तो इसका इसका जो काम है वो हमारे शरीर में क्या है, ये जो फंक्शन है हमारी मेंटल हेल्थ को, मेंटल स्टेटस को ये ठीक करती है, चिंता तनाव को दूर करती है। आज के भागदौड़ की ज़िंदगी में जो स्ट्रेसफुल लाइफ है, ये स्ट्रेस को दूर करती है। मिर्गी मिर्गी के बीमारी को भी ये ठीक करती है, दूर करती है।
और नींद नहीं आना आज की डेट की कॉमन बीमारी है, आम समस्या है। इसके सेवन से, अश्वगंधा के सेवन से आप इसे भी दूर कर सकते हैं। तो इस पंचकल्पारिष्ट में ये सभी चीज़ें मिली हुई हैं। इसके बाद जो इसकी कंपोजिशन की मैं बात करूं तो वो है पूर्ण पूर्णवासव। पूर्णवासा ये हमारे शरीर में क्या काम करती है, इसका फंक्शन है आईवीएस की प्रॉब्लम को दूर करना। आईवीएस के कारण कोई भी जो डिजीज़ होती है इसको ये ठीक करती है। जैसे कि बहुत लोगों में परेशानी होती है कि वो जैसे ही खाना खाते हैं तुरंत बाद उनको शौच जाना पड़ता है और तुरंत बाद उनको टॉयलेट जाना, बाथरूम जाना पड़ता है। तो ये जो समस्या है ये एक आम समस्या है और इसके सेवन से ये ज़बरदस्त फ़ायदा करती है। उनको बहुत अच्छा प्रभाव उनको पड़ता है अगर ये नियमित रूप से लिया जाए तो, तो ये उस पर बहुत लाभकारी है। फैटी लीवर आजकल के दौर में इस ख़राब जीवन शैली में जो है सेवेंटी परसेंट लोगों की लीवर जो है वो फैटी हो जाती है, यानी कि लीवर के इर्द गिर्द जो है फैट जमा हो जाती है, वसा जमा हो जाती है, वो उसको भी जो है ये एकदम ठीक कर देती है। अगर इसका हम सेवन करें सही ढंग से तो उसमें भी ये बहुत लाभकारी है, फ़ायदा देती है। बहुत लोगों का शरीर जो है वो पतला होता है लेकिन फेस यानी चेहरा वो सूज जाता है, तो उसमें भी जो है अगर इसका सेवन किया जाए, इसे नियमित रूप से लिया जाए तो उसमें भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। तो पूर्णवासा का भी बहुत सारे फ़ायदे हमारे शरीर में हैं जो कि पंचकल्पारिष्ट में मिले हुए हैं। और जो है इसके बाद जो इसमें कंपोजिशन डाली गई है वो है Dashmoolarishta. ये तो एक बहुत ही प्रचलित सा नाम है आयुर्वेद की दुनिया में। Dashmoolarishta के कई फंक्शन है हमारे शरीर में, ये बहुत अच्छी काम करती है। जैसे कि वात से संबंधित रोग, यानी वात से संबंधित रोग यानी कि अर्थराइटिस, कोई भी दर्द, किसी भी प्रकार का दर्द जो है उसे भी ये नियंत्रित करता है, ठीक करता है। ये यहाँ तक कि इसमें इतनी पावरफुल ये है, ये नसों नसों की सफाई करता है, नर्व्स जो हमारे जाम हो जाते हैं उसकी सफाई करता है और हड्डियों की भी सफाई करता है। अब आप बोलेंगे कि हड्डियों की सफाई कैसे करता है, नसों की तो चलो सफाई कर देगा, लेकिन बहुत लोग ये सवाल करते हैं कि हड्डियों की सफाई कैसे करेगा। तो हड्डियों की सफाई ऐसे करता है कि बोन्स में कई बार बहुत सारे प्रॉब्लम्स की वजह से इन्फेक्शन हो जाती है, किसी भी कारण से इन्फेक्शन हो जाती है और आपकी हड्डियों में इन्फेक्टेड हो जाती है, तो इसके रेगुलर सेवन सेवन से जो है वो इन्फेक्शन दूर हो जाती है और धीरे धीरे आपकी हड्डियों की सफाई होना शुरू हो जाती है। और जैसे ही हड्डियों की सफाई शुरू हो जाती है आपकी हड्डियों का दर्द धीरे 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 कम होना शुरू होता है और आप ठीक होना शुरू हो जाते हैं। तो इस प्रकार ये हड्डियों की, नसों की पूरी तरह से सफाई कर देती है।
और ये सिर्फ हड्डियों नसों की सफाई ही नहीं, पेट दर्द में, आमाशय की समस्या में, अगर किसी को पेट दर्द की समस्या होती है, अक्सर पेट में दर्द रहता है, तो भी इसका सेवन बहुत लाभकारी है, बहुत उपयोगी है, यूज़फुल है। और आमाशय की समस्या बार बार शौच जाने की जो टेंडेंसी होती है, कई बार दिन भर में उनको शौच जाने का मन करता है, आमाशय रहता है, तो भी जो है इसके सेवन से वो बहुत लाभ प्राप्त कर सकते हैं। और जो है बहुत लोगों को उल्टी की शिकायत होती है, थोड़ी सी भी कोई ऐसा अनाज देख ले या रास्ते में कुछ भी ऐसा देख ले तो तुरंत उनको उल्टियाँ होनी शुरू हो जाती है। तो उल्टी की भी जो जिनको समस्या है वो ये इनके इससे इसके सेवन से जो है वो एकदम कम हो जाती है और नियमित सेवन से धीरे धीरे एकदम ठीक हो जाती है। और वो सारी समस्या जो है एक मात्र सिरप से आप इन सारे चीज़ों का, ये पांच कंपोजिशन का फ़ायदा जो है आप एक सिरप में ले सकते हैं और वो है पंचकल्पारिष्ट। वो आप देख सकते हैं, ये एक Unjha कंपनी की बनाई हुई पंचकल्पारिष्ट जो सिरप है, इससे आप सभी फ़ायदे ले सकते हैं। इसमें सारे कंपोजिशन आप देख सकते हैं, Drakshasava, लोहा सब जिनके बारे में आपको मैंने अभी बताया वो सारे इसमें मिश्रित है। Drakshasava, Lohasava, Ashwagandharishta, Punarnavasava और Dashmoolarishta. तो ये बहुत उपयोगी है। इसकी पैकिंग की मैं बात करती हूँ, देखिए ये एक क्रीम कलर की स्कॉच कलर की पैकिंग है और ऊपर में जो है ब्राउन कलर की पैकिंग की हुई है और ये Unjha कंपनी की बनाई हुई बेहतरीन सिरप है। ये कई रोग में जो है फ़ायदा देती है। इसे कोई भी व्यक्ति ले सकते हैं, नॉर्मल पर्सन भी ले सकते हैं। और इसकी प्राइस जो है, मैं प्राइस की बात करती हूँ, ये वन थर्टी रुपीज़ की है और वन थर्टी रुपीज़ में ये बेहतरीन सिरप है आपके पूरे शरीर के लिए, पूरे शरीर को डिटॉक्सीफाई करने के लिए ये एक बेहतरीन सिरप बनाई गई है। और भी इसके कई फ़ायदे हैं। तो आइए और कुछ फ़ायदों के बारे में मैं आपसे बात करती हूँ। ये पाचन तंत्र को भी ठीक करता है, जो हमारा इम्यून सिस्टम है उसे भी इसके सेवन से आप स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। गरिष्ठ अथवा भारी खुराक खाने से इंसान को बेचैनी होने लगती है। कभी आप कुछ भारी पदार्थ खा ले, तला भुना खा ले, तो बहुत टाइम तक आपको भारी भारी लगता है और बेचैनी भी शुरू हो जाती है। तो इसके सेवन से इन सब चीज़ों में भी जो है बहुत फ़ायदा होता है। दीपन, पाचन और आंध्र प्रदेश के पाचक रसों से इसे तैयार किया गया है। और जठराग्नि प्रदीप होने से भूख अधिक लगती है, तो उसमें भी ये जो है पतले शरीर को मोटा करने में फ़ायदा देती है। जिन जिनका शरीर बहुत ज़्यादा पतला है, बहुत बहुत अंडरवेट है, वो भी अगर इसका सेवन कंटिन्यूसली करे, नियमित रूप से कुछ दिनों तक करे, तो उनका वेट में वृद्धि हो सकती है। तो ये कई तरह से फ्रेंड्स आपने देखा, ये कई तरह से फ़ायदेमंद है हमारे शरीर, ओवरऑल शरीर में बहुत फ़ायदा देती है। ये गैस एसिडिटी को भी ठीक करती है। नॉर्मल गैस एसिडिटी अगर किन्हीं को शिकायत है, बहुत हाई लेवल की गैस एसिडिटी तो मैं नहीं कहूँगी, लेकिन नॉर्मल गैस एसिडिटी में ये बहुत लाभकारी है। अगर खाने की वजह से नॉर्मल गैस एसिडिटी आपको अक्सर रहती है तो आप इसका नियमित सेवन करें और फ़ायदे देखें। और फ्रेंड्स इसे 15 से 20 दिन तक आप अगर इसका सेवन करेंगे नियमित रूप से तो आप खुद इसके फ़ायदे देख पाएंगे। आइए बता देती हूँ कि इसे आपको लेना कैसे है। कोई भी एडल्ट जो है, यानी कि 18 इयर्स के अबव के जो भी है वयस्क, वो जो है तीन से छः चम्मच दो दो से तीन बार, टू टू थ्री टाइम्स एक दिन में ले सकते हैं खाने के बाद। लेकिन एक बार आप जो है इसे लेने से पहले किसी अच्छे आयुर्वेदिक चिकित्सक से सलाह परामर्श ज़रूर ले लें और उसके बाद ही आप इसका सेवन करें। और बाकी तो ऐसे दो तीन से छः चम्मच आप दिन में दो तीन बार नॉर्मल इंसान ले सकते हैं। और अगर आपको और भी कोई परेशानी है या अगर आप ज़्यादा फ़ायदा इसका चाहते हैं तो आप किसी अच्छे आयुर्वेदिक चिकित्सक से सलाह ज़रूर ले लें। होप मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर कर ले, ताकि न्यू न्यू अपलोड्स नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और हाँ, बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन जाते रहे, क्योंकि आगे भी फ्यूचर में मैं आपके लिए बहुत सारी दवाइयों की जानकारियाँ लाने वाली हूँ आयुर्वेद से संबंधित। तो आप इसके जानकार बने, स्वस्थ रहें। आपका स्वास्थ्य ही हमारे लिए सर्वोच्च है। आप हेल्दी रहें, स्वस्थ रहें, सुखी रहें, यही हमारा मिशन है। Till then take care, bye.